Dr Saroj, सहायक आचार्य Sanskrit, RD girls college Bharatpur. हम आज kiratarjuniyam का प्रथम सर्ग पढ़ने जा रहे हैं, जो कि BA पाठ प्रथम वर्ष के सिलेबस में सम्मिलित है। kiratarjuniyam महाकाव्य महाकवि भारवि का अमर काव्य है। यह संस्कृत साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इसकी गणना बृहत्त्रयी में की जाती है। बृहत्त्रयी में तीन काव्य महाकाव्यों को गिना जाता है, जो कि इस प्रकार हैं। पहला भारवि का kiratarjuniyam, दूसरा माघ का शिशुपालवधम, तीसरा श्रीहर्ष का नैषधीय चरितम। भारवि ने kiratarjuniyam का कथानक महाभारत के वन पर्व से लिया है। यह कथानक बहुत ही छोटा है, किंतु अपनी वर्णन शक्ति से भारवि ने इसे अपने अठारह सर्गों में मौलिक विस्तार प्रदान किया है। इस काव्य में किरात वेशधारी शिव का अर्जुन के साथ होने वाला युद्ध एक प्रमुख घटना है, इसीलिए इसका नाम kiratarjuniyam रखा गया है। इसमें वीर रस की प्रधानता है, श्रृंगार आदि रस अंग रूप में विद्यमान है। इसके सभी पात्र लोक विश्रुत हैं, सभी जानते हैं, और इसकी शैली रीति वैदर्भी है और प्रसाद गुण से यह मंडित है। इस प्रकार आप हम इसका प्रारंभ करने जा रहे हैं। हम्म। प्रथम श्लोक है, श्रियः कुरुणामधिपस्य पालनीं प्रजासु वृत्तिं यम युक्त वेदितुं स वर्णिलिंगी विदितः समायौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वनेचरः। प्रस्तुत श्लोक में महाकवि भारवि के kiratarjuniyam से लिया गया यह श्लोक। इस श्लोक में महाराज धर्मराज युधिष्ठिर ने कौरव नरेश दुर्योधन के साथ जुआ खेला तो छल कपट के कारण युधिष्ठिर उसमें पराजित हुए और उसमें अपना सर्वस्व हार कर भीम आदि अनुज व पत्नी द्रौपदी के साथ बारह वर्ष तक वो वन में निवास करने के लिए आ गए। उस समय उनके मन में विचार उत्पन्न हुआ कि यह दुष्ट दुर्योधन किस प्रकार का राज्य कर रहा है, आखिर उसकी नीतियों को अनीतियों को जाने तो सही। तो वो एक वनेचर को, भील को अपना गुप्तचर बनाकर भेजते हैं। वह ब्रह्मचारी का वेश बना करके हस्तिनापुर जाता है और वहाँ सब कुछ देख करके, वहाँ का वृत्तांत जान करके पुनः युधिष्ठिर के पास लौट कर आता है। उसके बाद जो कुछ हुआ उसका यहाँ पर वर्णन करने जा रहे हैं।
तो सबसे पहले वर्णन करते हुए कहते हैं कि कुरुणाम अधिपस्य, कौरवों के स्वामी दुर्योधन की श्रियः राजलक्ष्मी को पालनीम, राजलक्ष्मी का पालन करने वाले तथा प्रजासु वृत्तिम, प्रजाओं में उसके व्यवहार को, वृत्ति को वेदितुम जानने के लिए यम आयुक्त जिस व्यक्ति को नियुक्त किया गया था, सह वह वर्णलिंगी ब्रह्मचारी का वेश बनाया कर जो गया था, वह ब्रह्मचारी के वेश वाला विदितः संपूर्ण वृत्तांत को जान करके वह वनेचर द्वैत वने, द्वैत वन में जहाँ युधिष्ठिर आदि निवास कर रहे थे, युधिष्ठिरम समाया, युधिष्ठिर के पास लौट कर आया। कवि ने यहाँ पर प्रारंभ में श्री शब्द का प्रयोग किया है जो कि मंगल सूचक है और इस संपूर्ण महाकाव्य में वंशस्थ छंद है। अब हम दूसरा श्लोक पढ़ेंगे। कृत प्रणामस्य महिम महिभुजे जितां सपत्नी निवेदयिष्यतः न विव्यथे तस्य मनो न हि प्रियं प्रवक्तुमिच्छन्ति मृषा हितैषिणः। कि वनेचर जो है अपनी दूत गुण संपन्नता के विषय में यहाँ बता रहा है, तो कहता है कृत प्रणामस्य, किया है प्रणाम जिसने, अर्थात वो उनको महाराज युधिष्ठिर को प्रणाम कर चुका है। और सपत्नेन जिताम, अब उनके शत्रु के द्वारा जीती गई महिम पृथ्वी को महिभुजे उस राजा दुर्योधन के द्वारा महाराज युधिष्ठिर को निवेदयिष्यतः निवेदन करता हुआ तस्य मनः उसका मन, उस वनेचर का मन ना विव्यथे तनिक भी दुखी नहीं हुआ ही, क्योंकि हितैषिणः जो अपने स्वामी का हित चाहते हैं वो लोग मृषा झूठे, मृषा झूठी और प्रियम प्रिय यानी मीठी बातें प्रवक्तुम न इच्छन्ति कहना नहीं चाहते हैं। तो यहाँ युधिष्ठिर के पास पहुँच करके किरात जो है उनको प्रणाम करता है और अपना वृत्तांत सारा जो जानकर आया कहना शुरू करता है। और वह किरात इस विषय में जरा भी चिंता नहीं करता है कि मैं जो राजा को बताने जा रहा हूँ वह उनको अप्रिय भी लग सकता है। तो आपके जो शत्रु हैं आपके सारे राज्य को नीति प्रयोग से वश में कर लिया है और अब वहाँ सफल शासक बन गए, ये बात वो कहना चाहता है। तो इस बात से राजा को दुख भी हो सकता है, इसलिए स्वामी का हित चाहने वाले लोग कभी भी झूठी और प्रिय बात कहकर उन्हें धोखा नहीं देना चाहते, इसलिए वो जैसा जानकर आया है सत्य बताता बताता हुआ सारी बात को कहता है। द्विषां विघाताय विधातुमिच्छतः रहस्यानुज्ञाम् अधिगम्य भूभृतः सा सौष्ठवोदार विशेषशालिनीं विनिश्चितार्थामिति वाचामाददे। हम्म। द्विषां विघाताय शत्रुओं के नाश के लिए विधातुम उपाय करने की इच्छा वाले, इच्छतः इच्छा वाले, भूभृतः राजा युधिष्ठिर के रहसी अनुज्ञाम गुप्त रीति से अनुज्ञाम अधिगम्य आज्ञा को पाकर के वह वनेचर सह वह वनेचर सौष्ठव औदार्य विशेषशालिनी शब्द और अर्थ के गुणों से परिपूर्ण विनिश्चित अर्थम और प्रमाणों से निश्चित अर्थ वाली अपनी इस वाचा माददे वाणी को कहता है, कहना प्रारंभ करता है। अर्थात शत्रुओं के नाश करने के लिए उपाय करने की इच्छा रखने वाले महाराज युधिष्ठिर की गुप्त रीति से आज्ञा पाकर वनेचर और सब कुछ समझकर शब्द और अर्थ के गुणों से परिपूर्ण वाक्य को युधिष्ठिर से बोलता है। क्रियासु युक्तैर्निरिपचार चक्षुषो न वंचनीयः प्रभवो अनुजीविभिः अतो अर्हसि क्षन्तुं साधु असाधु वा हितं मनोहारी च दुर्लभं वचः। हे निरुप, हे महाराज, क्रियासु युक्त कार्यों में लगे हुए अनुजीवी भी सेवकों को चाहिए कि वे चार चक्षुषः वे गुप्तचर रूपी नेत्रों वाले अपने प्रभवा स्वामी को न वंचनीय, कभी भी धोखा नहीं दें। अतः असाधु व साधु क्षन्तुम अर्हसि, यदि मैं असाधु अप्रिय बात कहूँ या साधु प्रिय बात कहूँ, दोनों ही अवस्था में मैं क्षंतुम क्षमा के योग्य हूँ, क्योंकि हितम मनोहारी च वचा दुर्लभम, क्योंकि जो बात हितकारी भी हो और प्रिय भी लगे ऐसे वचन संसार में कठिनता से ही मिलते हैं, दुर्लभ होते हैं। अर्थात हे महाराज, कार्य में लगे हुए सेवकों को चाहिए वे गुप्तचर रूपी नेत्रों वाले अपने स्वामी को कभी भी धोखा नहीं दें। अतः मेरा कथन अप्रिय लगे चाहे प्रिय हो, आप मुझे क्षमा करें, क्योंकि जो बात हितकारी भी हो और मन को भी अच्छी लगे ऐसी कठिनता से मिलती है। स किं सखा साधु न शास्ति यो अधिपम हितान्न यः संशृणुते स किं प्रभु सदा अनुकूलेषु ही कुर्वते रतिं नृपेषु अमात्येषु च सर्वसंपदः। यह अधिपम जो अपने स्वामी को साधु न शास्त्री श्रेष्ठ बात नहीं कहता है, हितकारी बात नहीं कहता है, स किम सखा वह एक बुरा मंत्री है। यह हितात और जो हितकारी बात को ना संश्रुते नहीं सुनता है, अप्रिय लगे लेकिन हितकारी बात है, यदि उसको नहीं सुनता है तो सह किम प्रभु वह एक अच्छा राजा नहीं है, वह बुरा राजा है। ही सदा अनुकूलेषु नृपेषु अमात्येषु च सर्वसंपदः, सदा ही अनुकूलेषु नृपेषु अमात्येषु, अनुकूल राजा और अमात्य के मंत्री के अनुकूल होने पर ही सर्वसंपदा समस्त संपत्तियां जो हैं उनके राज्य में रतिम प्रवति प्रेम पूर्वक निवास करती हैं। अर्थात जो अपने स्वामी के को हित की बातों का उपदेश नहीं देता वह क्या मंत्री है अथवा वह बुरा मंत्री है। इसी प्रकार जो स्वामी अपने हित चिंतक मंत्री की बात नहीं सुनता वह कोई राजा है, अर्थात वह एक बुरा राजा है, क्योंकि राजाओं के और अमात्यों के अनुकूल होने पर ही सभी संपत्तियां निश्चित रूप से सदा प्रेम करती हैं।